नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं VKTull चैनल विष्णु जी के साथ। दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, एक तरीके से समझ करके चलिए कि आपको इस बिजनेस में ना ही आपको ग्रेजुएट होने की ज़्यादा ज़रूरत है और ना ही आपको इसमें लाइसेंस लेने की ज़रूरत है। दोस्तों आप चाहें तो बहुत ही आसानी से अपने गांव में रहते हुए घर पे बैठ करके इस बिजनेस को शुरू करके आप पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों यह एक ऐसा बिजनेस के बारे में आज बात करने वाला हूं जो कि बहुत कम लागत में, बहुत कम से कम मतलब हज़ार दो हज़ार रुपये या समझ कर चलिए कि तीन हज़ार रुपये या चार हज़ार रुपये, मतलब इतने लागत में आप शुरू कर सकते हैं बिजनेस को और बहुत ही आसानी से आप हज़ारों रुपए से भी ज़्यादा की कमाई रोजाना कर सकते हैं अगर गांव में अगर आप इस बिजनेस को स्टार्ट करते हैं तो। दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट तक देखने का मतलब यह होता है कि वीडियो जो मैं बताता हूँ, इस वीडियो के माध्यम से जो बात की जाती है वो आपको मतलब अच्छे तरीके से समझ में आती है कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको क्या बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर दो शब्दों में कहा जाए तो इस बिजनेस को मोबाइल Repeyring बिजनेस कहा जाता है, मतलब पुराना मोबाइल Repeyring बिजनेस कहा जाता है। लेकिन दोस्तों एक तरीके से जो इस बिजनेस में तरीका मैं बताने वाला हूं वो तरीका इसमें अलग है। दोस्तों आप पुराने मोबाइल को, जो मतलब छोटे मोबाइल है, जो स्मार्टफोन नहीं है, जो कीपैड मोबाइल है, जो पुराने मोबाइल है, उनको खरीद करके दोस्तों आप चाहें तो एक तरीके से उसको मतलब बना करके तैयार करके अच्छे तरीके से दोस्तों आप उसको बेच सकते हैं और उसमें भी आप मार्जिन कमा सकते हैं। दोस्तों अभी एक गांव में मोबाइल का कीमत क्या है, बिगड़ा हुआ अगर पुराना मोबाइल है तो बस उसका कीमत सौ रुपया भी नहीं है। तो दोस्तों इसी में मैं आपको बता रहा हूं कि आप चाहे तो पुराना मोबाइल खरीद करके उसको बनाकर बेच कर भी कमाई कर सकते हैं। अन्यथा दोस्तों आप चाहें तो मोबाइल Repeyring मतलब मोबाइल को Repeyring करके भी आप कमाई कर सकते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको मतलब अच्छे तरीके से मोबाइल Repeyring करना आना चाहिए और आप कहीं पर भी जाकर छः महीने ट्रेनिंग ले सकते हैं जहां मोबाइल Repeyring होता है, मतलब उसके बारे में जान सकते हैं, सोल्डिंग वगैरह के बारे में, जो चीज़ें कौन सी क्या चीज़ कहाँ लगती है, कितना क्या चाहिए, मीटर वगैरह चेक करना। दोस्तों बस इतना सा सिंपल सा आइडिया है, आप चाहें तो इससे कमाई कर सकते हैं। और दोस्तों इसके दो तरीके हैं, जिसमें पहला तरीका यह है कि आप उसको मतलब Repeyring का बिजनेस शुरू करते हैं तो पहला तरीका यह है कि आप जो मतलब पुराने मोबाइल अगर आपके पास आ, आते हैं इसको रिपेयर करने के लिए, बनाने के लिए, तो उनको एक तरीके से बनाकर बेच सकते हैं। अन्यथा उनको बहुत से लोग ऐसे भी आते हैं जो अपना मोबाइल बेचना चाहते हैं, उनसे खरीद करके आप उसको बनाकर किसी और व्यक्ति को बेच सकते हैं जिनके पास कम पैसे हैं। तो दोस्तों इसमें भी आपको मार्जिन मिलने का पूरा पूरा चांस है। दोस्तों अब हम बात करते हैं दूसरे तरीके के बारे में। दोस्तों दूसरा तरीका यह तरीका होता है कि आप उसमें पुराना मोबाइल रिपेयर तो करते हैं, लेकिन साथ में जैसे कि नया मोबाइल भी बेच सकते हैं या मोबाइल से जुड़े हुए जो अन्य उपकरण हैं उसको भी आप बेचकर कमाई कर सकते हैं। गांव के लिहाज से अगर बात किया जाए इस बिजनेस के बारे में तो काफ़ी मात्रा में डिमांड अभी बढ़ रहा है। मतलब गांव में बात किया जाए तो डिमांड बढ़ रहा है, और शहरों की अगर बात की जाए तो शहरों में तो समझ करके चलिए कि केवल पुराना मोबाइल तो बहुत कम लोग चलाते हैं। सभी लोग मेरे मेरा यह मानना है कि सभी लोग शहरों में रहने वाले ज़्यादातर मोबाइल ख़राब हो जाने पर अगर नहीं बन पाता है तो वो नया ही खरीदते हैं। मतलब शहरों की बात की जाए तो वो तो कोई बात नहीं, रिपेयरिंग बहुत कम मात्रा में मिलता है। नहीं तो मोबाइल में अगर कोई प्रॉब्लम आती है उसको सीधा सीधा बेच देते हैं और बेचने के लिए ऑप्शन खोजते हैं। लेकिन गांव में ऐसा नहीं होता है। गांव में थोड़ा पैसे की कमी से लोग मोबाइल रिपेयर कराते हैं, चाहे छोटा हो या बड़ा कोई भी मोबाइल हो। तो दोस्तों आप इस वीडियो को देखने के बाद जरूर समझ गए होंगे कि आज का बिजनेस आइडिया मैंने क्या बताया है और किस तरीके से आप बिजनेस को शुरू करके कमाई कर सकते हैं। दोस्तों इसमें हो सकता है कि अलग-अलग लागत में पूंजी लगती हो इस बिजनेस को शुरू करने में, क्योंकि मैंने दो तरीका बताया, लेकिन यह तरीका बिल्कुल सही और सटीक तरीका है। आप इस तरीके को अगर अपनाते हैं तो जाहिर सी बात है आप पैसे जरूर कमाएंगे। दोस्तों अगर इस वीडियो में थोड़ा सा भी अगर आपको नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी कीजिएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ और फिर से किसी नए बिजनेस आइडिया और नए टॉपिक पे बात करेंगे और गांव से जुड़े हुए छोटे मोटे बिजनेस, छोटे मोटे तरकीब से पैसे कमाने के तरीके के बारे में बात करते रहेंगे और दोस्तों आपको हेल्प भी करते रहेंगे। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।